Ashtami के प्रसाद के लिए आज हम बनाएंगे झोल वाले काले चने और साथ में बनाएंगे गेहूं आटे का हलवा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बनाना शुरू करते हैं। jai jinendra, shakahar sadabahar किचन में आपका स्वागत है। तो यहाँ हमने लिए भीगे चने, जिनको हमने रात में पानी में भिगो कर रख दिया था पाँच से छः घंटे के लिए। और जो हमारे चने सुबह अच्छे से भीग चुके हैं, तो इनको हम करेंगे अब प्रेशर कुक। कुकर की चार या पाँच से सीटी लेंगे और हमारे जो चने हैं वो अच्छे से पक जाएंगे। अब जब तक चने पक रहे हैं, हम यहाँ पर मसाला तैयार करते हैं चना बनाने के लिए। तो यहाँ पर हमने लिया है एक बाउल में दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच के लगभग हमने लिया हल्दी पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा और साथ में ही डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च अच्छे कलर के लिए। और अब डालेंगे स्वादानुसार नमक और लेंगे यहाँ पर थोड़ा हम एक चम्मच के लगभग अमचूर पाउडर या ड्राई मैंगो पाउडर। अब जो हमने मसाले लिए हुए हैं इसमें हम पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और घोल बनाकर हम इसको एक तरफ अच्छे से सोख होने के लिए रख देंगे, ताकि जो मसाले हैं अच्छे से पानी में सोख हो जाएं। तो दस मिनट के लिए हम इसको रख देते हैं। थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे। और यहाँ पर अब एक कढ़ाई में हम लेते हैं थोड़ा सा घी, आप लेना चाहें घी ले सकते हैं, यहाँ तेल लेना चाहें तेल ले सकते हैं। तो यहाँ हमने तेल लिया है। अब इसमें हम डालेंगे हींग। तो हींग का जो फ्लेवर है काफ़ी अच्छा आता है। और साथ में ही हमने इसमें डालेंगे अदरक और हरी मिर्च, इनको अच्छे से हम भून लेते हैं। तो हींग जो है उससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर चनों में आता है और बहुत ही टेस्टी लगते हैं इससे। अब हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा जीरा और जो मसाला हमने तैयार करके रखा है, पानी में घोल के रखा हुआ था, इसको अब हम डाल देंगे। इस प्रकार पानी में घोल के डालने से जो मसाले हैं उसका कलर काफ़ी अच्छा आता है, एकदम से जलता भी नहीं है मसाला और ये जो उसका कलर है काफ़ी सुंदर भी आता है मसाले का। अब इसमें हम एक उबाल आने देते हैं जो मसाला हमने तैयार किया है। और इसके बाद इसमें डालेंगे हम चने जो हमने बॉईल करके रखे हुए हैं। तो ये चने हमने इसमें डाल दिए हैं। जो उसमें पानी बचा हुआ था साथ में पानी भी हमने इसमें डाल दिया है, क्योंकि हम झोल वाले चने बना रहे हैं तो इसमें हमको थोड़ा सा पानी इसका रसीला हमको रखना है। अब इसमें हम डालेंगे वन फोर टी स्पून के लगभग शुगर और थोड़ी सी कसूरी मेथी स्वाद को बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पर हमने कसूरी मेथी भी डाल दी है और इसमें अच्छे से बॉईल आने दे रहे हैं। तो इसको थोड़ा सा गाढ़ा होने तक हम पकाएंगे और थोड़ा सा पानी हम इसमें बचा रहने देंगे, क्योंकि झोल वाले चने हैं। तो यहाँ हमारे झोल वाले चने तैयार हो चुके हैं, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया दिख रहे हैं ये चने। अब हम बनाते हैं wheat flour halwa या गेहूं आटे का हलवा। तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत आसान है इसको बनाना। तो इसके लिए हमने लिया एक कप घी और अब यहाँ लिया है हमने एक कप गेहूं का आटा। अब इसको मीडियम फ्लेम पे हम धीमे धीमे भुनेंगे। तो पहले शुरुआत में तो जो घी है, आटा जो होता है वो पूरा घी सोख लेता है, बाद में थोड़ा सा घी अपने आप छोड़ने लगता है और ज़रूरत पड़ती है तो आप इसका घी और बढ़ा सकते हैं। और इसमें हमने कुछ डाले हैं ड्राई फ्रूट्स। तो थोड़ा सा आटा ब्राउन होने के बाद में हमने ड्राई फ्रूट्स ऐड किए हैं और उसके बाद में हमने डाला है दो कटोरी पानी। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डालते हैं थ्री फोर्थ कप के लगभग शुगर। तो ये आपकी चॉइस है, आप जितना डालना चाहें। और अब इसको हम लगातार चलाते जाएंगे।
चारों तरफ से कढ़ाई छोड़ने लगा है, मतलब हमारा halwa तैयार है। अब इसमें हम डालेंगे इलायची पाउडर और साथ में इसमें हम डालेंगे एक चुटकी के लगभग नमक, जिससे जो हमारा halwa है उसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। और यहाँ पर हमने एक चुटकी नमक डाल दिया है और इसको अब हम अच्छे से मिला लेंगे। अब करते हैं सर्व। तो सर्व करने के पहले इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कोकोनट पाउडर और जो भी ड्राई फ्रूट्स आप डालना चाहें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा halwa भी तैयार है और जो हमने चने तैयार किए थे वो भी हमारे चने तो तैयार हो ही चुके हैं। तो प्रसाद के लिए चने और halwa दोनों ही तैयार है। फ्रेंड्स, इसको आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें और कैसे बने इसका फीडबैक भी मुझे ज़रूर दें। मेरे चैनल shakahar sadabahar को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।